Hello friends, welcome to my YouTube channel HappyCommerceHub. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 11th commerce NCERT subject business studies. इस साल RBSE hindi medium का syllabus टोटली चेंज हो चुका है। RBSE की जगह अब हम इस साल से पढ़ेंगे NCERT। NCERT Hindi and English medium दोनों में ही चेंज हुआ है। सीबीएसई में सारा syllabus इंग्लिश में होता है एंड RBSE में ऑप्शन है, कुछ बच्चे इंग्लिश मीडियम चूज़ करते हैं और कुछ बच्चे हिंदी मीडियम। मेरी आज की इस वीडियो में मैंने हिंदी मीडियम के syllabus को डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को बताया है। सो, आज का टोटली टॉपिक है 11th commerce NCERT subject business studies. इसके कंटेंट्स में हम सबसे पहले देखेंगे syllabus, then important suggestions, because 11th class this is totally new to for you all my dear students. Tenth तक आप लोग जो रेगुलर सब्जेक्ट्स पढ़ रहे थे, अब आप उनसे हटकर अपने इंटरेस्ट के स्पेसिफिक सब्जेक्ट और स्ट्रीम में आ चुके हैं। उसके बाद लॉकडाउन है, बुक्स मिलना बिल्कुल अनअवेलेबल है, मतलब टफ है, बुक्स मिलेंगी ही नहीं अभी आपको इस टाइम में हार्ड कॉपी में। तो सॉफ्ट कॉपी में आप इसको कैसे डाउनलोड करें ये मैं आपको बताऊंगी। उसके बाद मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक और थोड़ी सी जानकारी मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगी। जो भी मेरे स्टूडेंट्स इस वीडियो पर नए हैं, मेरे चैनल पर नए हैं, उसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि लॉकडाउन और उसके बाद भी आपको यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट मिलने वाला है, as well as for school students and as for competition exams also, क्योंकि जितने भी कॉम्पिटिशन एग्जाम्स होते हैं बेसिक वहाँ पर इलेवन ट्वेल्थ का ही आता है। सो, हम स्टार्ट करेंगे syllabus RBSE Hindi medium. Here is the syllabus for NCERT. Chapter number first, व्यवसाय, व्यापार और वाणिज्य। कोई भी अगर ये शब्द सुनता है तो माइंड में यही आता है कि तीनों वर्ड सिनोनिम्स हैं, यानी कि पर्यायवाची हैं एक दूसरे के, पर ऐसा नहीं है। तीनों में अच्छा खासा डिफरेंस आपको जब आप पढ़ेंगे तो मिलेगा। इसमें हम पढ़ेंगे व्यवसाय, व्यापार का अर्थ, उनकी विशेषताएं, उनके बीच में डिफरेंस। सेकंड नंबर चैप्टर है व्यावसायिक संगठन के स्वरूप। हम अपने आसपास देखते हैं कुछ शॉप्स होती हैं, कुछ बड़ी फर्में होती हैं। अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हैं या तो किसी लैपटॉप में देख रहे होंगे या फिर फ़ोन में, तो ऑफकोर्स ये बात है वो किसी ना किसी कंपनी का होगा ही। तो ये भी क्या है, आपके व्यवसाय का स्वरूप है। कंपनी का स्वरूप बड़ा होता है, इंडिविजुअल अगर एक शॉप है तो वो छोटा होता है। उसके अलावा भी और भी स्वरूप हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर चैप्टर नंबर 2 में स्टडी करेंगे। चैप्टर नंबर 3, इन स्वरूपों को किन किन स्तर पर खोला जा सकता है। निजी स्तर यानी कि किसी व्यक्ति का अपना इंडिविजुअल पर्सनल, सार्वजनिक यानी कि पब्लिक यानी कि गवर्नमेंट ने जिसमें इन्वेस्ट किया हो, भूमंडलीय उपक्रम यानी कि जो आपके वैश्विक स्तर पर जितने भी उपक्रम हैं उनके बारे में इस अध्याय में हम अध्ययन करेंगे।
फोर्थ है व्यावसायिक सेवाएं। व्यवसाय अपने ग्राहकों को संतुष्ट करने के लिए क्या-क्या सेवाएं प्रदान करता है, उसके बारे में चैप्टर नंबर फोर्थ में हमें जानने को मिलेगा। चैप्टर नंबर फाइव, व्यवसाय की उभरती पद्धतियां। प्रतिस्पर्धा का दौर है, जो आगे बढ़ता है उसे अपने अंदर चेंजेस लाने होते हैं, नई चीज़ों को अपनाना पड़ता है। तो क्या नए नए आयाम व्यवसाय में हमें आए समय देखने को मिलते हैं, क्या क्या नई नई उभरती हुई पद्धतियां हैं, वो हम चैप्टर नंबर फाइव में स्टडी करेंगे। चैप्टर नंबर सिक्स, व्यवसाय का सामाजिक उत्तरदायित्व एवं व्यावसायिक नैतिकता। बेसिकली ये चैप्टर ट्वेल्थ RBSE बोर्ड का इस साल का चैप्टर नंबर फोर्टीन है, जो कि आप एनसीईआरटी लागू होने के बाद इलेवेंथ क्लास में ही पढ़ लेंगे। इसमें हम पढ़ेंगे कि एक व्यवसाय का अपने समाज के प्रति क्या-क्या उत्तरदायित्व होता है, क्योंकि एक व्यक्ति जो भी अपना व्यवसाय कर रहा है समाज में रहकर समाज के लोगों के लिए ही वो अपना व्यवसाय करता है, तो उसके कुछ ना कुछ दायित्व अपने समाज के प्रति होते हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर सेवन, कंपनी निर्माण। व्यवसायिक संगठन के स्वरूप में कंपनी को आप शॉर्ट में पढ़ेंगे और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में पढ़ेंगे। कंपनी किस प्रकार निर्मित होती है, कौन लोग कंपनी खोल सकते हैं, क्या कंपनी खोलने के रूल्स हैं, ये सब हम यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर एट, व्यावसायिक वित्त के स्रोत। वित्त यानी कि फाइनेंस यानी आपका धन। कोई भी चीज़ धन के बिना पॉसिबल बिल्कुल नहीं है। व्यवसाय के अंतर्गत लगातार सुचारू रूप से चलाने के लिए हमें धन की आवश्यकता होती है। किस किस स्रोत से वो धन जुटाया जा सकता है, इसके बारे में हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। चैप्टर नंबर नाइन्थ, लघु व्यवसाय एवं उद्यमिता। व्यवसाय का स्वरूप, उसके बाद उसका आकार, जो हमने छोटी क्लास में पढ़ा है, कुटीर उद्योग, लघु उद्योग, मध्यम उद्योग, यहाँ पर स्पेसिफिक बोला गया है लघु व्यवसाय और उद्यमिता, यानी कि स्वयं व्यवसाय करने की प्रवृत्ति को हम क्या कहते हैं, उद्यमिता, उसके बारे में यहाँ पर पढ़ा जाएगा। चैप्टर नंबर टेंथ, आंतरिक व्यापार। एक देश की भौगोलिक सीमाओं के अंतर्गत किया जाने वाला व्यापार आंतरिक व्यापार कहलाता है। किस किस प्रकार से होता है, क्या क्या शर्तें होती हैं, क्या नियम है, इन सब के बारे में हम चैप्टर नंबर टेंथ में स्टडी करेंगे। चैप्टर नंबर इलेवन, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। एक देश से बाहर निकलकर पूरे वैश्विक स्तर पर या दो या दो से अधिक के साथ बिजनेस करना क्या कहलाता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। किन शर्तों के अधीन होता है, क्या नियम और कायदे हैं, उन सब के बारे में हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। ये सारे सब्जेक्ट्स तीन या चार साल पहले जहाँ तक मुझे ध्यान है, जब एनसीईआरटी लागू हुआ करता था, उसके बाद वापस RBSE लागू हो गया था, अब वापस एनसीईआरटी आया है, तो हमें ये सब पढ़ना है। सीबीएसई में बस यही कंटेंट टोटली इंग्लिश में है और यहाँ पर हमारे पास हिंदी में अवेलेबल होगा। This is my Telegram channel link. यहाँ पर आपको इलेवन से लेकर बीकॉम लेवल तक के नोट्स प्रोवाइड हो जाएंगे, business studies, economics, accountancy. Basically मैंने ध्यान दिया है बिजनेस स्टडीज़ पर, पर जब आप लोग चैनल को लाइक करेंगे और अपने सजेशंस डालेंगे, कोई स्पेसिफिक टॉपिक अगर आपको समझना हो तो आप यहाँ पर कमेंट्स में नीचे पोस्ट कर सकते हैं कि मैम हमें ये टॉपिक समझना है, मैं उसका वीडियो आपको समझाने के लिए डाल दूंगी। इस चैनल का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया है। इसके बाद बात करते हैं आपके syllabus की। लॉकडाउन में जो syllabus नहीं मिल पा रहा है उसके लिए मैंने आपको मेरे चैनल के इस वाले वीडियो में नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जिस पर आप क्लिक करके अपनी बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी स्टडी को कंटिन्यू रख सकते हैं। Thank you all of you to listening me. Channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ये वीडियो आपको पसंद आता है तो जल्दी मैं और वीडियोस लेकर आऊँगी पूरे syllabus के साथ। वन बाय वन चैप्टर हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।